यह है दुनिया का सबसे चुनौतीपूर्ण रेलवे प्रोजेक्ट। यह प्रोजेक्ट है USBRL का कटरा बनिहाल रेलवे प्रोजेक्ट। यहां पर जो आप दृश्य देख रहे हैं वो टनल T1 का है। टनल T1 वैसे तो इकतीस सौ उनसठ मीटर लंबी है, लेकिन इसमें सबसे बड़ी चुनौती ये आ रही है कि इसमें लगातार पानी का रिसाव हो रहा है, जिससे निपटने के लिए रेलवे लगातार कोशिश कर रही है। ये तो टनल T1 का हाल हुआ, लेकिन यहाँ पर जो दृश्य आप देख रहे हैं वो Chenab Bridge का है। Chenab Bridge में आर्च कंप्लीट हो चुका है, डेक कंप्लीट की जा चुकी है, अब आगे का काम किया जा रहा है। यहाँ पर ट्रैक बिछाने की तैयारी चल रही है। रेलवे बोर्ड चेयरमैन विनय कुमार त्रिपाठी के साथ USBRL के दूसरे उच्च अधिकारी भी मौजूद हैं। यहाँ पर हम आपको बता दें, लगातार तेज स्पीड से काम किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि Chenab Bridge पूरा किए जाने के बाद आगे का काम कहीं धीमा पड़ा है। यहाँ आप देख सकते हैं कि डेक पर किस तरीके की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। अब यहाँ पर ट्रैक बिछाया जाएगा, वो भी बैलास्टलेस, तो उसकी पूरी तैयारी चल रही है। और इस प्रोजेक्ट पर लगातार रेल मंत्रालय नजर रखे हुए है, क्योंकि भारत सरकार चाहती है कि इसको जल्द से जल्द पूरा किया जाए, क्योंकि भारत के लिए ये रणनीतिक महत्व का है। एक और चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा, इस जगह पर मौसम पल पल बदलता रहता है। यहाँ जो दृश्य आप देख रहे हैं, ये दृश्य हर दिन एकदम अलग होते हैं और यहाँ पर जो चैलेंजेस हैं वो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि मौसम कोई कोर कसर नहीं छोड़ता है। साथ ही साथ यहाँ काम करने का जो सीजन है वो छोटा है और इन सब के बावजूद लगातार काम किया जा रहा है। यहाँ देखिए क्या जबरदस्त नजारा है दुनिया के सबसे ऊंचे मेहराबदार पुल का। यहाँ पर कुछ ही दिनों में ट्रेन चलाने की तैयारी की जा रही है। यहाँ पर ट्रैक बिछाने की तैयारी चल रही है। यानी Chenab Bridge की अगर हम बात करें तो इसके दोनों तरफ जो सुरंगें हैं उनमें बैलास्टलेस ट्रैक डाला जाने लगा है। यहाँ नीचे आप देखिए किस तरीके से चिनाब नदी बह रही है और ये जगह जिसकी हम बात कर रहे हैं ये अपने आप में काफी चुनौतीपूर्ण है। यहाँ देखिए किस तरीके से ट्रैक बिछाने की तैयारी है और जो यहाँ निरीक्षण किया गया उसमें अलग-अलग चीजों को देखा गया, जो बारीकियां हैं उनको भी देखा गया, जो चैलेंजेस हैं उनको भी समझा गया और हर जगह पर जहां-जहां काम चल रहा है उसका निरीक्षण किया गया। Reasi से बक्कल तक 20 किलोमीटर की यात्रा करते हुए सीआरबी ने निरीक्षण कार्य किया। और इसमें एक और बड़ी चीज मैं आपको बता दूं कि इस परियोजना के दूसरे सबसे लंबे पुल की अगर हम बात करते हैं तो वह है ब्रिज नंबर 43। वहां भी सीआरबी पहुंचे। सीआरबी यानी चेयरमैन रेलवे बोर्ड। तो जगह-जगह क्या-क्या काम हो रहा है, क्या चल रहा है, उन सब का लेखा जोखा लिया गया। और यहाँ एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं, इस रेलवे प्रोजेक्ट की एक और बड़ी चुनौती है। वो चुनौती है कि यहाँ पर जो चट्टाने हैं वो काफी भुरभुरी हैं। हिमालय पर्वत है, पीर पंजाल की ये श्रृंखला है जिसमें लगातार जमीन के नीचे एक्टिविटी होती रहती है। तो यहाँ की जो चुनौतियां हैं वो खत्म होने का नाम नहीं ले रही हैं, लेकिन भारत के इंजीनियर सीना ताने खड़े हुए हैं, लगातार काम कर रहे हैं और इस प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द पूरा किए जाने की जो कवायद है, जो कोशिश है, वो जारी है। यहाँ एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, जब इस जगह से होकर ट्रेन गुजरेगी तो निश्चित तौर पर पूरी दुनिया के लिए ये एक अनोखा दृश्य होगा। दुनिया की निगाहें इस रेलवे प्रोजेक्ट पर हैं, क्योंकि श्रीनगर को सीधा सीधा दिल्ली से जोड़ने वाली रेलवे लाइन यहां से होकर जाएगी। यहां अलग-अलग तरीके की चीजें हैं इस पूरे रेलवे प्रोजेक्ट में, जो कि 111 किलोमीटर लंबा है कटरा से Banihal के बीच में। उसका एक बड़ा हिस्सा आप समझिए 90 किलोमीटर से ज्यादा बड़ा हिस्सा सुरंगों से होकर जाता है और ये सुरंगें अलग-अलग तरीके की चुनौतियों के साथ रेलवे के सामने हैं। कहीं पर पानी का रिसाव हो रहा है तो कहीं पर मीथेन निकल आ रही है और कहीं-कहीं पर क्या हो रहा है कि जबरदस्त लैंडस्लाइड हो रही है। इन सब के बीच जो इंजीनियरिंग का करिश्मा है वो है Anji Bridge. यहाँ देखिए, Anji Bridge का एक और अलग दृश्य हम आपके सामने रख रहे हैं, क्योंकि चेयरमैन रेलवे बोर्ड ने इस काम का भी जायजा लिया। यहाँ पर एक अलग तरीके का पुल बनाया जा रहा है। यह पुल है भारत का पहला केबल स्टेड रेलवे पुल और इसकी प्रोग्रेस भी आप देखिए किस तरीके का ये पुल है और यहाँ पर भी जबरदस्त तरीके से काम किया जा रहा है। यहाँ पर केबल डाले जाने लगे हैं और यह पुल अपने आप में अनूठा है। अनूठा इसलिए है क्योंकि इस तरीके का पुल पूरे देश में ये इकलौता है। इसकी कुल लंबाई 725 मीटर है। Anji Bridge में नींव के ऊपर से एक सौ तिरानवे मीटर और नदी के तल से 331 मीटर की ऊंचाई का एक सिंगल मेन पायलान है, जो कि काफी ऊंचा है, दूर से ही दिखाई देता है। इस पुल के कटरा छोर पर अबटमेंट सबस्ट्रक्चर का निर्माण कार्य काफी तेजी से किया जा रहा है।